हाय किड्स, आज के वीडियो में हम करेंगे हमारा chapter 2 the sound of music. तो इस चैप्टर के पार्ट 1 का वीडियो ये है, पार्ट 2 का वीडियो अलग से है। सो पार्ट 1 में स्टोरी है एवलिन ग्लेनी की। एवलिन ग्लेनी जो है वो एक बहुत बड़ी, बहुत फेमस म्यूजिशियन है जो कि डेफ है और डेफ होने के बावजूद भी वो म्यूजिक बहुत अच्छा बजाती हैं। तो उनकी स्टोरी है ये। Evelyn Glennie listens to sound without hearing it. तो एवलिन ग्लेनी जो है वो साउंड को सुनती हैं, आवाज को सुनती हैं बिना सुने हुए, मतलब उनके कान नहीं है बट फिर भी वो उसे सुन पाती हैं। उनके कान जो है वो काम नहीं करते हैं, वो डेफ हैं फिर भी जो है वो साउंड को महसूस कर पाती हैं। God may have taken her hearing but he has given her back something extraordinary. तो भगवान ने उनकी सुनने की क्षमता तो ले ली बट उसके बदले में उन्होंने उसे, उन्हें जो है कुछ बहुत ही अद्भुत सा दिया है। What we hear she feels, जो हम सुनते हैं उसे वो महसूस करती हैं। Far more deeply than any of us, और हम सबसे कहीं ज्यादा गहराई से वो उस चीज को महसूस करती हैं। तो म्यूजिक को जो है वो अपने दिल में महसूस कर रही हैं। That is why she expresses music so beautifully, और इसीलिए जब वो म्यूजिक बजाती हैं, जब वो अपना म्यूजिक लोगों को सुनाती हैं तो वो बहुत ही खूबसूरत होता है। Read the following account of a person who fought against a physical disability and made her life a success story. तो ये कहानी जो है ये एक ऐसे इंसान की है जिसने जो है अपनी शारीरिक क्षमता जो है उसमें जो है कमी थी, वो फिजिकली डिसेबल थी, यानी उनके अंदर जो है फिजिकली कुछ प्रॉब्लम थी, वो कान से सुन नहीं पाती थी, बट उस चीज से लड़के जो है उन्होंने अपनी जिंदगी को जो है एक सक्सेस स्टोरी बनाया। ऐसा नहीं है कि उससे उन्होंने हार मान ली और कुछ नहीं किया, उल्टा उन्होंने जो है अपनी डेफनेस के बावजूद भी जो है म्यूजिक सीखा और इतनी बड़ी म्यूजिशियन बनी। Rush hour crowds jostle for position on the underground train platform. तो अंडरग्राउंड ट्रेन के प्लेटफॉर्म पे जो है रश our का क्राउड, यानी कि ऑफिस जाने वाला जो क्राउड है वो आपस में धक्का मुक्की कर रहा है जगह बनाने के लिए। A slight girl looking younger than her 17 years was nervous yet excited as she felt the vibrations of the approaching train. तो एक पतली दुबली सी लड़की जो कि 17 साल की थी बट उससे भी छोटी लग रही थी, वो नर्वस भी थी और एक्साइटेड भी थी। जैसे जैसे वो फील कर रही थी ट्रेन की वाइब्रेशंस की, ट्रेन जो है प्लेटफॉर्म पे आ रही है, ये वाइब्रेशंस जब उसने फील करी अपनी बॉडी में तो वो नर्वस भी थी और एक्साइटेड भी। It was her first day at the prestigious Royal Academy of Music in London. तो आज जो है उसका पहला दिन था जानी मानी Royal Academy of Music London में। And daunting enough for any teenager fresh from a Scottish farm. तो पहला दिन तो वैसे भी जो है वो नर्वसनेस से भरा होता है, डर लगता है हम सबको।
तो ये तो एक टीनेजर थी जो अभी अभी स्कॉटलैंड से आई थी। तो स्कॉटलैंड के किसी गांव में जो है खेत में वो रहती थी, तो वो फार्म से आई थी, तो उसके लिए शहर जो है और भी ज्यादा डरावना हो रहा था। But this aspiring musician faced a bigger challenge than most. She was profoundly deaf. But ये जो म्यूजिशियन थी, ये जो लड़की जो म्यूजिशियन बनना चाहती थी, इसके सामने एक और बड़ी चुनौती थी। ये जो है पूरी तरह से बहरी थी। प्रोफाउंडली डेफ का मतलब होता है ऐसा इंसान जो 95 डेसिबल के नीचे का साउंड नहीं सुन पाए, इसके ऊपर का ही सुन पाएगा। तो मतलब ये हुआ कि जैसे आप और मैं बात कर रहे हैं तो वो सुन नहीं पाएगी क्योंकि हम 60 डेसिबल पे बात करते हैं। अगर आपके साथ कान के पास कोई हथौड़ी जोर जोर से बजाए तो उसे उसका साउंड भी सुनाई नहीं देगा क्योंकि वो भी जो है 90 डेसिबल से नीचे है। तो इसे 95 डेसिबल के ऊपर जो है कुछ भी सुनाई, उसके ऊपर ही सुनाई देगा, उससे नीचे कुछ भी सुनाई नहीं देगा। तो बेसिकली वो पूरी तरह से बहरी है। Evelyn Glennie's loss of hearing had been gradual. तो एवलिन ग्लेनी जो है उसके कान के सुनने की ये जो क्षमता है ये धीरे धीरे गई थी, ऐसा नहीं था कि वो पैदा ही बहरी हुई थी, ये क्षमता धीरे धीरे चली गई। Her mother remembers noticing something was wrong when the eight-year-old Evelyn was waiting to play the piano. तो उसकी माँ जो है वो कहती हैं कि उन्हें याद है कि जब वो आठ साल की थी और पियानो बजाने का वेट कर रही थी तो उन्होंने नोटिस किया था कि कुछ तो गड़बड़ है। They called her name and she didn't move. I suddenly realized she hadn't heard, says Isabel Glennie. तो इजाबेल ग्लेनी जो उसकी माँ है वो कहती हैं कि उन लोगों ने उसका नाम बुलाया बट वो हिली ही नहीं, उसने सुना ही नहीं, तो कोई रिएक्शन ही नहीं दिया। तो उन्हें रियलाइज हुआ कि वो लड़की जो है वो तो सुन ही नहीं पा रही है, इसीलिए उसने कोई रिएक्शन नहीं दिया। For quite a while, Evelyn managed to conceal her growing deafness from friends and teachers. तो कुछ समय तक जो है एवलिन ने जो है पूरी तरह से कोशिश की कि वो अपनी ये जो उसकी डेफनेस जो बढ़ती जा रही है, धीरे धीरे वो बहरी होती जा रही है, ये चीज जो है वो अपने दोस्तों और टीचर्स से छुपा सके। But by the time she was 11, her marks had deteriorated and her headmistress urged her parents to take her to a specialist. पर जो है जब वो 11 साल की हुई तो उसके मार्क्स जो है वो धीरे धीरे बहुत कम होते जा रहे थे, वो अच्छा स्कोर नहीं कर रही थी स्कूल में। तो उसकी हेड मिस्ट्रेस ने जो है उसके माँ बाप से कहा कि उसे किसी स्पेशलिस्ट के पास ले जाके चेक कराएं। It was then discovered that her hearing was severely impaired as a result of gradual nerve damage. तो तब जाके जो है पता चला सबको कि उसकी जो सुनने की क्षमता है वो धीरे धीरे कमजोर होती जा रही थी क्योंकि उसके कान की जो नसें थी उनमें डैमेज हो रहा था। तो वो डैमेज की वजह से जो है नर्व का जो डैमेज है उसकी वजह से उसकी सुनने की क्षमता कम हो रही थी। They were advised that she should be fitted with hearing aids and sent to a school for the deaf. तो उन लोगों ने जो है उसे सलाह, उनके उसके माँ बाप को सलाह दी कि इसे जो है आप हियरिंग एड्स पहनाएं, वो जो सुनने वाली मशीन होती है वो पहनाएं और बहरे लोगों के स्कूल में भेजें। Everything suddenly looked black, says Evelyn. तो एवलिन ने कहा कि एकदम से उसे लगा कि सब कुछ बिल्कुल अंधेरे में आ गया है।
But Evelyn was not going to give up, but उसने ठान लिया कि वो हार नहीं मानेगी। She was determined to lead a normal life and pursue her interest in music. उसने पूरी तरह से निश्चय कर लिया था, ठान लिया था कि वो एक नॉर्मल जिंदगी जिएगी और म्यूजिक में ये जो उसका इंटरेस्ट है इसे वो आगे बढ़ाएगी। One day she noticed a girl playing a xylophone and decided that she wanted to play it too. तो एक दिन जो है उसने एक लड़की को जाइलोफोन बजाते हुए देखा, तो उसने डिसाइड किया कि वो भी उसे बजाएगी। जाइलोफोन जो है इस इंस्ट्रूमेंट को कहते हैं, इसे हम ऐसे ये दो डंडियों से बजाते हैं। Most of the teachers discouraged her, but percussionist Ron Forbes spotted her potential. तो ज्यादातर जो टीचर थे उन्होंने तो उसे डिस्करेज ही किया, उन्होंने कहा कि भाई तुम नहीं बजा पाओगी, तुम बहरी हो। बट उसके जो परकशनिस्ट थे वहाँ स्कूल के, रॉन फोर्ब्स, उन्होंने जो है उसकी काबिलियत को पहचान लिया, उसका पोटेंशियल जो था कि वो ये कर सकती है, ये उन्होंने पहचान लिया। He began by tuning two large drums to different notes. उन्होंने जो है उसे सिखाना कैसे चालू करा, उन्होंने दो बड़े ड्रम्स लिए और उन्हें अलग-अलग नोट्स पे ट्यून किया, यानी एक पे ऊंचा साउंड बजेगा और एक पे नीचा साउंड बजेगा। Don't listen through your ears, he would say. तो उन्होंने उससे कहा कि तुम अपने कानों से मत सुनो, try to sense it some other way. Try करो कि तुम किसी और तरीके से म्यूजिक को महसूस कर पाओ। कान नहीं चल रहे हैं तो कोई बात नहीं, कोई और तरीका ढूंढो जिससे तुम इस म्यूजिक को जो है महसूस कर पाओ। Suddenly I realized I could feel the higher drum from the waist up. तो एवलिन कहती है कि उसने एकदम से महसूस किया कि जो है उसे ये चीज रियलाइज हुई कि जब वो हायर नोट वाला, जो ऊपर आवाज वाला, जो ऊंची आवाज वाला जो ड्रम था, जब वो बज रहा था तो उसका साउंड जो है वो अपनी बॉडी में कमर के ऊपर फील कर पा रही थी। And the lower one from the waist down, और वो जो है जो नीचे साउंड वाला जो ड्रम था जिसमें नीची धीमी आवाज आ रही थी, वो जो है वो अपनी बॉडी में कमर के नीचे वाले भाग में उसका वाइब्रेशन फील कर पा रही थी। Forbes repeated the exercise and soon Evelyn discovered that she could sense certain notes in different parts of her body. तो फोर्ब्स ने जो है ये ड्रम बजाने की एक्सरसाइज बार-बार रिपीट की और एवलिन ने नोट किया कि अलग-अलग नोट्स जो बज रहे हैं, कि रिदम ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, ये म्यूजिक जो है वो अपनी बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स में फील कर रही थी वाइब्रेशंस को। I had learned to open my mind and body to sounds and vibrations. उसने सीख लिया था कि कैसे उसे अपने दिमाग को और अपनी बॉडी को ओपन रखना है ताकि वो वाइब्रेशंस को, साउंड को फील कर पाए। सुन नहीं पा रही है बट फील कर पाए। The rest was sheer determination and hard work. और बाकी जो उसने म्यूजिक सीखा वो जो है उसका डिटर्मिनेशन था, यानी उसने जो निश्चय ठान लिया था कि उसे सीखना है और उसकी मेहनत थी वो।
She never looked back from that point onwards. उसके बाद उसने पीछे मुड़ के कभी नहीं देखा, वो आगे ही बढ़ती गई। She toured the United Kingdom with a youth orchestra and by the time she was 16, she had decided to make music her life. उसने जो है पूरे यूनाइटेड किंगडम का टूर किया एक यूथ ऑर्केस्ट्रा के साथ, तो एक ग्रुप के साथ जो है जिसमें वो भी जो है बजाती थी, उसने जो है यूके का टूर किया। और जब वो 16 साल की हुई तो उसने डिसाइड कर लिया था कि म्यूजिक ही उसकी जिंदगी है। She auditioned for the Royal Academy of Music and scored one of the highest marks in the history of the academy. उसने जो है रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक के लिए ऑडिशन दिया ताकि जो है वो वहां पे एंट्रेंस उसे मिल जाए, और उसने जो है सबसे ज्यादा मार्क्स स्कोर किए एकेडमी की हिस्ट्री में, यानी आज तक उस हिस्ट्री में, उस एकेडमी की हिस्ट्री में किसी ने इतने मार्क्स स्कोर नहीं किए थे। She gradually moved from orchestral work to solo performances. तो धीरे धीरे जो है वो अभी तो वो ऑर्केस्ट्रा में बजा रही थी, यानी ग्रुप में बजा रही थी, बट उसके बाद जो है धीरे धीरे उसने सोलो परफॉर्मेंस भी स्टार्ट कर दी। At the end of her 3-year course, she had captured most of the top awards. तो उसने जो 3 साल का कोर्स किया रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक में, उसके एंड तक आते आते उसे वहां के सारे टॉप अवार्ड्स मिल चुके थे। And for all this, Evelyn won't accept any hint of heroic achievement. और ये सब होने के बाद भी वो ये नहीं मानती थी कि ये कुछ जो है उसने बहुत साहसिक किया है। उसे लगता था कि उसने मेहनत की, उसने दृढ़ निश्चय किया तो उसने ये सब पाया। ऐसा नहीं है कि उसने कुछ बहुत बड़ा काम किया है, ऐसा नहीं है कि वो सरहद पे लड़के आई है, उसे ऐसा नहीं लगता था। वो मानती थी कि उसने जो है उतनी मेहनत की है और पूरा दिल लगा के काम किया, इसलिए उसे सब मिल गया है, इसमें कुछ ऐसा सुपर नेचुरल नहीं है। If you work hard and know where you are going, you will get there. अगर आप मेहनत करोगे और आपको पता है कि आपको कहाँ जाना है, आपने लक्ष्य डिसाइड कर लिया है, तो आप वहां पहुंच जाओगे। And she got right to the top, the world's most sought after multi-percussionist with a mastery of some thousand instruments and hectic international schedule. और वो वहां पे पहुंच गई दुनिया के सबसे ऊपर, वो दुनिया की सबसे जो है चहेती जो है परकशनिस्ट बन गई थी। परकशनिस्ट कौन होते हैं? ऐसे म्यूजिशियंस जो ड्रम या तबला इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स बजाएं, यानी कोई बड़ा सा ड्रम या ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट हो जिसे आप डंडी से या फिर हाथ से बजा रहे हो, तो उसे परकशनिस्ट कहते हैं। तो वो जो है वो दुनिया में सबसे टॉप पे थी उसमें, और उसने और भी हजारों बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो है बजाना सीख लिए थे। और उसका इंटरनेशनल स्केड्यूल, यानी वो अलग अलग जगह जो कॉन्सर्ट कर रही थी सारी दुनिया में, उसमें उसका कैलेंडर बिल्कुल भर चुका था। वो इतना बिजी थी कि उसके पास टाइम ही नहीं था। It is intriguing to watch Evelyn function so effortlessly without hearing. ये जो है बहुत ही इंट्रीगिंग हो जाता है, यानी आप अगर देखोगे तो आपको जो है बहुत आश्चर्य होगा कि ऐसे कैसे है एवलिन जो है वो बिना किसी मेहनत के इतनी आसानी से जो है वो म्यूजिक बजा लेती है और वो सुन भी नहीं पाती है। आप खुद सोचिए, अगर आपको पता चले कोई इंसान म्यूजिक बजा रहा है और बहुत ही सुरीला म्यूजिक बजा रहा है बट वो सुन भी नहीं पा रहा है, तो ये कितनी हैरानी की बात है। In our two hour discussion she never missed a word. तो जब हमने उससे दो घंटे का डिस्कशन किया तो उसने एक भी वर्ड मिस नहीं किया। यानी ये जो इंटरव्यूअर उसका इंटरव्यू ले रहे हैं, उन्होंने दो घंटे का उससे डिस्कशन किया तो वो तो सुन नहीं पाती है, राइट एवलिन, तो उसने कैसे इंटरव्यू दिया होगा? वो जो है लिप रीडिंग कर रही होगी। तो अगर मैं उससे कुछ क्वेश्चन पूछूं तो वो मेरे लिप्स के मूवमेंट को देख के समझ जाएगी मैं क्या बोल रही हूँ। तो वो इतनी शार्प थे, इतनी तेज है वो कि उसने एक भी वर्ड को मिस नहीं किया, वो सब समझ गई जो इस इंटरव्यूअर ने उससे कहा। Men with bushy beards give me trouble, she laughed. फिर उसने जो है हंसते हुए कहा कि वो लोग जिनके दाढ़ी होती है, वो आदमी, उनसे मुझे बड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जब दाढ़ी होगी तो उसे मुंह के लिप्स के मूवमेंट नहीं दिखाई देंगे ना आसानी से, तो वो उनकी बातें समझ नहीं पाती है। It is It is not just watching the lips, it's the whole face, especially the eyes. तो वो कहती है कि सिर्फ इतना नहीं है कि मैं लिप रीडिंग जो है उनके लिप्स देख के ही कर रही हूँ, उनका पूरा चेहरा देखना जरूरी है, उनकी आंखें देखना जरूरी है, क्योंकि उससे उसे एक्सप्रेशन भी पता चल रहे हैं। कोई बोल रहा है बट वो किस टोन में बोल रहा है ये उसे उसके चेहरे और उसकी आंखों को देख के पता चलता है। She speaks flawlessly with a Scottish lilt. तो वो जो है स्कॉटिश एक्सेंट के साथ जो है फ्लॉलेसली बात करती है, मतलब आप उससे बात करोगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये इंसान सुन नहीं पा रहा है, वो बिना किसी मिस्टेक के बात करती है। My speech is clear because I could hear till I was 11, she says. तो वो कहती है कि उनका स्पीच जो है, उनकी बोलने की क्षमता क्लियर इसलिए है क्योंकि वो जब तक 11 साल की थी तब तक वो सुन पाती थी, तो उन्हें पता है कि वर्ड्स साउंड कैसे करते हैं। But that doesn't explain how she managed to learn French and master basic Japanese. But इस बात से आपको ये फिर भी नहीं समझेगा कि उन्होंने फ्रेंच और जापानीज कैसे सीख ली। सोचिए उन्होंने दो और भाषाएं भी सीखी, अंग्रेजी तो उन्हें आती ही है क्योंकि वो स्कॉटलैंड से हैं, उन्हें फ्रेंच भी आती है, जापानीज भी आती है, और ये सब उन्होंने सीखा बिना सुने। As for music, she explains, it pours in through every part of my body. Music के लिए वो एक्सप्लेन करती हैं कि वो तो उनकी पूरी बॉडी में बहता है, ऐसा लगता है कि उनकी पूरी बॉडी में जो है म्यूजिक के वाइब्रेशंस फील हो रहे हैं, तो वो बह रहा है। It tingles in the skin, my cheekbones and even in my hair. उनके स्किन पे, उनके चीक बोन्स पे और उनके बालों तक पे जो है वो वो टिंगलिंग फीलिंग जो है वो महसूस कर पाती हैं। वो जो म्यूजिक की जो है सेंसेशन है उसे जो है वो अपने स्किन में, बालों में, सब जगह महसूस कर पाती हैं। When she plays the xylophone, she can sense the sound passing up the stick into her fingertips. जब वो जाइलोफोन बजाती हैं तो उसे वो जिस डंडी से बजाती हैं उन्हें लगता है कि वो डंडी से जो है वो म्यूजिक जो है उनकी उंगलियों में आ जा रहा है, उनकी फिंगर टिप्स में आ जाता है, जो वो महसूस कर पाती हैं।
By leaning against the drums, she can feel the resonances flowing into her body. जब वो ड्रम के ऊपर जो है थोड़ा सा झुकती हैं और ड्रम को बजाती हैं तो वो जो साउंड है वो जो है वो उन्हें ऐसा लगता है उनकी बॉडी के अंदर बह रहा है। उस साउंड की जो एको है, उसकी जो रिदम है वो उनके अंदर उन्हें महसूस होती है। On a wooden platform, she removes her shoes so that the vibrations pass through her bare feet and up her legs. जब वो वुडन प्लेटफॉर्म पे परफॉर्म करती हैं, यानी स्टेज अगर वुड का बना हुआ हो तो वो अपने जूते उतार देती हैं ताकि जो है जो म्यूजिक का वाइब्रेशन है, जब वो म्यूजिक बजाएं तो वो वाइब्रेशन जो है वो अपने नंगे पैरों में फील कर पाएं और उसके थ्रू जो है वो उसे पूरी बॉडी में महसूस कर पाती हैं म्यूजिक को। Not surprisingly, Evelyn delights her audience. तो इसमें कोई आश्चर्य की बात तो है नहीं, जब वो इतना डीपली फील करके म्यूजिक बजा रही हैं तो उनकी जो ऑडियंस है वो भी बहुत खुश हो जाती है, सब खुश हो जाते हैं। In 1991, she was presented with the Royal Philharmonic Society's prestigious Soloist of the Year award. तो 1991 में जो है उन्हें रॉयल फिलहार्मोनिक सोसाइटी से सोलोइस्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था। Says master percussionist James Blades, God may have taken her hearing, but he has given her back something extraordinary. तो जो मास्टर परकशनिस्ट जेम्स ब्लेड्स हैं वो उनके बारे में कहते हैं कि भगवान ने उनकी सुनने की क्षमता जरूर ले ली है, बट उसके बदले में उन्हें कुछ बहुत ही अद्भुत दिया है। What we hear she feels far more deeply than any of us. जो हम सुनते हैं उसे वो फील करती हैं और हम सबसे कहीं ज्यादा गहराई से फील करती हैं। That is why she expresses music so beautifully. और इसीलिए जो है वो अपने म्यूजिक को इतने अच्छे से एक्सप्रेस कर पाती हैं। Evelyn confesses that she is something of a workaholic. Evelyn मानती हैं कि वो जो है एक तरह की जो है वर्काहोलिक है, मतलब उन्हें बस काम ही काम करना है, वो जो है काम के बिना रह ही नहीं पाती हैं। I have just got to work, often harder than classical musicians. मुझे तो बस काम ही करना है और बाकी के जो क्लासिकल म्यूजिशियंस हैं, क्लासिकल म्यूजिशियंस, उनसे भी कहीं ज्यादा काम करने का मेरा मन है। But the rewards are enormous. और जो मुझे रिवॉर्ड मिलते हैं वो भी बहुत बड़े-बड़े हैं, राइट? इतने सारे प्राइज मिले हैं, लोगों का सपोर्ट मिला है, लोगों ने पसंद करते हैं, तो रिवॉर्ड भी बहुत बड़े-बड़े हैं। Apart from the regular concerts, Evelyn also gives free concerts in prisons and hospitals. तो रेगुलर कॉन्सर्ट तो वो करती ही हैं लोगों के बीच परफॉर्म, बट उसके साथ-साथ जो है वो जेल में और हॉस्पिटल में फ्री कॉन्सर्ट भी करती हैं। She also gives high priority to classes for young musicians. तो जो युवा म्यूजिशियंस हैं उन्हें सिखाने में भी जो है वो उसे हाई प्रायोरिटी देती हैं कि उन्हें जरूर सिखाना है। Anne Richlin of the Beethoven Fund for Deaf Children says she is a shining inspiration for deaf children. जो एन रिचलिन हैं, जो कि जो है Beethoven Fund for Deaf Children से हैं, वो कहती हैं उनके बारे में कि वो जो है वो एक चमकता हुआ उदाहरण है बहरे बच्चों के लिए, जो डेफ बच्चे हैं उनके लिए वो बहुत ही अच्छा उदाहरण है।
They see that there is nowhere that they can not go. वो देखते हैं कि दुनिया में कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहां वो नहीं पहुंच सकते हैं, क्योंकि इतना बढ़िया एग्जाम्पल उनके पास है कि ये इंसान जो सुन नहीं सकता है वो कहाँ पहुंच गया है। Evelyn Glennie has already accomplished more than most people twice her age. वो ऑलरेडी इतना कुछ पा चुकी हैं जो उनकी दुगनी उम्र वाले लोग भी नहीं पा पाए हैं। She has brought percussion to the front of the orchestra and demonstrated that it can be very moving. वो जो है, जो ग्रुप परफॉर्मेंस होती है म्यूजिक की ऑर्केस्ट्रा में, उसमें उन्होंने जो उनका इंस्ट्रूमेंट परकशन है उसे वो फ्रंट पे ले आई है और लोगों को बताया है कि ये भी जो है बहुत अच्छा इंस्ट्रूमेंट है और इससे भी जो है आपके दिल को छुआ जा सकता है। She has given inspiration to those who are handicapped. People who look to her and say, if she can do it, I can. उन्होंने जो है उन लोगों को इंस्पिरेशन दिया है जो कि हैंडीकैप्ड हैं, जो कि अपाहिज हैं। वो लोग उन्हें देख के क्या कहते हैं कि अगर वो कर सकती है तो मैं भी कर सकता हूँ। And not the least, she has given enormous pleasure to millions. और ये तो कहने की कोई बात ही नहीं है कि कितने करोड़ों लोग हैं जिन्हें उन्होंने खुशी पहुंचाई है, उनके म्यूजिक ने उनके दिल को छुआ है और उन लोगों को खुश किया है। तो ये आर्टिकल जो है डेबरा काउली ने लिखा है, तो इन्होंने जो है उनका इंटरव्यू लिया है और उसके बाद ये आर्टिकल लिखा है। Thank you for watching. If you like the video, please like, share and subscribe the channel. Thank you.